This video is sponsored by www.lovetipsinhindi.com. Check description for more details.
एक इंसान के जीवन में कई बार ऐसी परिस्थिति आती है आपके सामने जहाँ पर आप कुछ कर सकते हो अपने सिचुएशन के ऊपर, अपने दुख के ऊपर, लेकिन कई बार आपके सामने ऐसी भी परिस्थितियाँ आ जाती है जहाँ पर आप चाह कर भी कुछ नहीं कर सकते। लेकिन दोस्तों, ब्रेकअप हो जाने के बाद ये चीज़ें आपके हाथ में रहती है कि आपको कौन सी गलतियाँ नहीं करनी, आप आराम से इनके बारे में सोच सकते हो। लेकिन मैंने ब्रेकअप हो जाने के बाद बहुत सारे लोगों को इस तरह से देखा है कि जो मोस्ट ऑफ गलतियाँ करते हैं और ब्रेकअप के बाद लोगों से गलतियाँ क्यों हो जाती है, इसका भी बहुत ही बड़ा एक साइकोलॉजिकल रीज़न है। क्योंकि जब हम बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, हमारा दिल बहुत ही हर्ट होता है, तो आपका माइंड प्रॉपर वे में काम नहीं करता, आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं और आपको पता नहीं चलता कि आपके लिए कौन से डिसीज़न लेना सही है और कौन से डिसीज़न लेना गलत है। ब्रेकअप के बाद आपके पास सिर्फ दो रास्ते होते हैं, या तो आप उस इंसान से मूव ऑन करना चाहते होते हो या फिर ब्रेकअप के बाद आप उस इंसान को अपनी लाइफ में वापस लाना चाहते हो। तो दोनों ही कंडीशन आपके सामने है, लेकिन इन दोनों कंडीशन में आपको वो गलतियां नहीं करनी जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। क्योंकि अगर आप ये गलतियां करते तो आपके रिलेशन में और आपकी पर्सनल लाइफ में बहुत ही ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। तो उन गलतियों से आपको पर्सनली बचना होगा। तो सबसे पहली गलती के बारे में बात करते हैं कि दोस्तों क्या होता है कि जब आपका ब्रेकअप होता है तो मोस्ट ऑफ लोग आपको ऐसी एडवाइस देंगे कि आपको नया रिलेशन बना लेना चाहिए ताकि आपका दुख, आपका दर्द थोड़ा सा हल्का हो जाए। और ये बात कई हद तक सही भी है कि हम नया साथी ढूंढ लेते, नया पार्टनर, जब हमें तकलीफ होते, बहुत ज़्यादा हर्ट होते, तो कोई ऐसा इंसान हमें मिलता है जो हमारी बात को समझते हैं तो हम बड़ा ही रिलैक्स फील करते हैं। लेकिन यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है, क्योंकि दोस्तों उस टाइम पे हम दुखी होते हैं तो हमारा माइंड प्रॉपर वे में सामने वाले इंसान को समझ नहीं पाता है। ये सिर्फ और सिर्फ आपको तब तक अच्छा लगेगा जब तक आप दुख में हो। तो इस तरह से आपको डायरेक्टली इतनी जल्दी नया रिलेशन नहीं बनाना पड़ेगा, क्योंकि जब इंसान पानी में डूब रहा होता है तो वो एक तिनके का सहारा भी लेने के लिए बहुत ज़्यादा ताकत करता है। उनको उस तिनके के सहारे में भी अपने जीव को बचाने की एक उम्मीद होती है, आशा होती है। इसी तरह से इस सिचुएशन में आप किसी भी इंसान को अपना पार्टनर मत बना लीजिए, क्योंकि उसके बाद धीरे धीरे आपको पता चलेगा कि आपने क्या कर दिया, आप कैसे रिलेशन में चले गए। दूसरी गलती कि जब आपका ब्रेकअप होता है तो इंसान के माइंड में बहुत ज़्यादा सवाल होते हैं कि उन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया, आप गलत नहीं, आप उनसे बात करना चाहते, उनको समझाना चाहते कि आप दोनों के बीच में क्या मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, कोई भी रीज़न हो सकता है। अगर आपका ब्रेकअप हो गया है और आप उनसे बार बार कॉल करें, लगातार उनसे बात करने की कॉन्टैक्ट करें, तो ये आपकी दूसरी गलती हो रही है, क्योंकि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। क्योंकि आप दोनों के बीच में जब झगड़ा हुआ, ब्रेकअप हुआ, तो जिस तरह से आपके माइंड में भी बहुत सारे ऐसे थॉट्स आ रहे होंगे, सामने वाले इंसान के साथ भी यही होगा। वो आपके साथ इस टाइम पे सिर्फ और सिर्फ गलत सोच सकता है, आपको अच्छी तरह से सोच नहीं सकता। तो उनके माइंड को थोड़ा सा शांत होना देना पड़ेगा।
जो आपका रिलेशन था वो इतनी जल्दी वो भूल नहीं जाएगा, उनको भी बहुत सारी चीज़ें याद आएगी। तो आपको थोड़ा सा टाइम देना है, उसके गुस्से को आपको धीरे धीरे ठंडा होने देना है, क्योंकि जिस टाइम पे अगर आप उसको बार बार कॉल करोगे तो वो आपके ऊपर ज़्यादा इरीटेट होगे, आपकी इंप्रेशन भी उनके सामने ख़राब होगी। इसलिए जब break up हो जाता है तो इतनी जल्दी आपको उनको बार बार कॉल नहीं करना है, क्योंकि इससे वो impress नहीं होगा, वो आपसे सिर्फ और सिर्फ परेशान होगा। आपका रिलेशन जैसा है उनको भी याद होगा, जिस तरह से आप उनको मिस करेंगे वो भी आपको मिस करेगा, लेकिन उसके लिए आपको उनको टाइम देना पड़ेगा। तीसरी गलती कि आपको उनकी जासूसी किसी भी तरह से नहीं करनी है। ये काम आप तभी करोगे जब आप उनको वापस अपने रिलेशन में अपने पास वापस बुलाना चाहते हो या वापस से उनको पाना चाहते हो। तो आप देखते हैं कि वो किन के साथ रिलेशन बना रहा है, किन लोगों के साथ क्या कर रहा है, इन सारी चीज़ों के बारे में जानना चाहते हो। तो आप क्या करते हो कि उसकी Facebook की प्रोफाइल पे, उसको व्हाट्सएप पे, सारी जगह पे फॉलो करते हो। तो आपको ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। अगर उनको पता चल गया कि आप उनको फॉलो करते हैं, उनकी जासूसी करते, वो क्या करते हैं क्या नहीं करते, उसके बारे में जानने की ट्राई करते, तो वो इंसान आपके इस तरह से काम से ज़्यादा ईगो में आ जाएगा, ज़्यादा एटीट्यूड में आ जाएगा। उनको यही लगता है कि आज भी आप उसे पाने के लिए तड़प रहे हो, आप उसके बिना रह नहीं सकते हो। तो आपको ऐसा नहीं करना, क्योंकि आपका ऐसा करने से सिर्फ और सिर्फ उसके ईगो को बढ़ावा मिलेगा और कुछ। चौथी गलती कि आपको दूसरे लोगों के साथ भी उनको लेकर कोई बात नहीं करनी है। जैसे कि आप दोनों के बीच में कोई म्यूचुअल फ्रेंड होते हैं या उनके दोस्त होते हैं, तो आप जाकर उनके बारे में पूछते हो या अपने म्यूचुअल फ्रेंड के बारे में उनको लेकर आप या बातें करते हो कि आप उनको बड़ा ही मिस कर रहे हो, उनके बिना रह नहीं पा रहे। अगर आप उनके सामने ऐसी बात करें तो जाहिर सी बात है कि आपके वो दोस्त या उनके वो दोस्त जाकर उनको बता देंगे और इन चीज़ों से भी उनके ईगो को बढ़ावा मिलता है। आपको ऐसा भी कोई चीज़ें शो नहीं करनी है, आपके इमोशन उस इंसान को पता चलना नहीं चाहिए कि आप उसके बारे में क्या फील करते हो, क्योंकि जब उनको पता ही नहीं होगा कि आप उनके बारे में क्या फील करते हो, आप उसको भूल गए हो या याद है, तो ये जानने के लिए वो आपकी ओर अट्रैक्ट होगा, आपकी लाइफ में वापस तभी आएगा। अगर उनको पता ही होगा कि आज भी आप उसे प्यार करते हो तो इंसान आपके बारे में इतना सोचेगा नहीं, ना ही परवाह करेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, इसके बारे में कुछ कहना चाहते हो तो कॉमेंट करें। वीडियो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आपका कोई प्यार है, आपका कोई रिलेशन है, तो ये चैनल आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकती है। दोस्तों आप लव और रिलेशन के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हो तो आप मेरी वेबसाइट lovetipsinhindi.com को विजिट कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दी है। Thank you so much.